नमस्कार दोस्तों, जब भी एक बच्चा पैदा होता है तो उसे बहुत सारे इंजेक्शन्स लगाए जाते हैं जो कि लगाने बहुत ज़रूरी भी हैं, जैसे बीसीजी का, हेपेटाइटिस बी का और ऐसे बहुत सारे। और ये सब एक चाइल्ड की immunity को बढ़ाने के लिए, उसे हेल्दी रखने के लिए और आने वाली बीमारियों से बचाने के लिए लगाए जाते हैं। आसान भाषा में बोलूं दोस्तों तो अपने चाइल्ड को, बच्चे को हम पहले ही प्रोटेक्ट कर लेते हैं आने वाली बीमारी से। लेकिन ये सब चीज़ें अपने मन में बहुत से सवाल खड़े कर रही होंगी कि ये immunity क्या होता है, वैक्सीन क्या होता है, अपनी immunity को कैसे बढ़ा सकते हैं या हम बच कैसे सकते हैं बीमारियों से। सबका आंसर दूंगा दोस्तों इसी वीडियो में, तो बने रहिए दोस्तों इसी वीडियो के साथ। और हाँ, आखिर में पांच ऐसे नेचुरल वेज बताऊंगा जिससे आप अपनी immunity को बहुत बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले कि ये immunity वैक्सीन होता क्या है। बिल्कुल ही आसान भाषा में बोलूं दोस्तों तो immunity का मतलब कि अपनी बॉडी की, अपने शरीर की microorganism से लड़ने की क्षमता। मतलब अगर कोई भी चीज़ हमारी बॉडी पे अटैक करती है, चाहे वो कोई भी वायरस हो, बैक्टीरिया हो बाहर से, तो अपनी बॉडी उससे कितनी इफेक्टिवली फाइट कर सकती है, लड़ सकती है। और जब भी ये जर्म्स अपनी बॉडी में एंटर करते हैं और वो भी पहली बार, तो बहुत सारे चांसेस हैं दोस्तों कि आप बीमार पड़ जाएंगे, क्योंकि आपकी बॉडी में वो पहली बार एंटर कर रहे हैं। और यहीं से दोस्तों डॉक्टर्स ने एक और नई चीज़ बना दी, वैक्सीन। वैक्सीन का मतलब दोस्तों कि आपकी बॉडी में थोड़े से डेड या वीकेंड माइक्रोब्स इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, ताकि फ्यूचर में जब भी ये जर्म्स आपकी बॉडी में एंटर करें तो आपकी बॉडी पहले से ही रेडी रहे उन्हें फाइट करने के लिए। और हाँ, हमें एक चीज़ ज़रूर समझनी होगी कि ये टीकाकरण, immunity, वैक्सीन शुरू से ही नहीं था, लेकिन किसी ना किसी फॉर्म में ये अपनी दुनिया में हमेशा रहा। जैसे बहुत साल पहले एक बुद्धिस्ट मॉन्क ने सांप का जहर पिया थोड़ा थोड़ा, ताकि वो सांप के जहर से इम्यून रहे। चाइना में भी काउपॉक्स, स्मॉल पॉक्स से बचने के लिए कुछ ऐसे ही तरीके अपनाए गए। लेकिन Edward Jenner founder of vaccinology माने जाते हैं, जिन्होंने कई साल पहले स्मॉल पॉक्स के अगेंस्ट वैक्सीन तैयार कर दी। और फिर तो क्या था, मेरे ख्याल से आजकल ऑलमोस्ट हर चीज़ की वैक्सीन आ चुकी है। और अब आप शायद समझ चुके होंगे कि ये Vaccine, Immunity, टीकाकरण कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपके बच्चे को, आपकी बॉडी को पहले ही तैयार कर देता है आने वाली बीमारी के लिए। और वैक्सीन्स भी दोस्तों बहुत तरह की होती हैं, जैसे इनएक्टिव वैक्सीन जिसमें किल्ड बैक्टीरिया या वायरस होता है, सब यूनिट वैक्सीन जिसमें बैक्टीरिया या वायरस तो बिल्कुल भी नहीं होता, बल्कि इसमें किसी ना किसी तरह का एंटीजन होता है, और भी बहुत तरह की वैक्सीन्स। और जब हम immunity की बात करते हैं दोस्तों तो immunity भी बहुत प्रकार की होती है, जैसे इनेट immunity जो एक्वायर्ड immunity होती है, नेचुरली अपनी बॉडी में होती है। जस्ट फॉर एग्जांपल किसी को वायरल फीवर ज़्यादा होता है, किसी को नहीं होता। दूसरे टाइप की immunity दोस्तों एक्वायर्ड immunity, जो हम through out our life acquire करते हैं।
वैक्सीन के थ्रू, वायरस के कांटेक्ट में आने से या किसी भी तरह अपने हम एक्वायर करते हैं वैक्सीन। और आखिर में दोस्तों पैसिव immunity जो कि आप बोरो करते हैं फॉर अ शॉर्ट टाइम। ये सब था दोस्तों वैक्सीन के बारे में, immunity के बारे में, इम्यूनाइजेशन के बारे में। और जैसे कि मैंने पहले कहा था, आखिर में आपको मैं पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जिससे आप नेचुरली अपनी immunity को स्ट्रॉन्ग रख सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहली चीज़, I know it might sound weird, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छी और पूरी नींद लें, क्योंकि जब आप सोते हैं तो आपकी बॉडी आप खुद को रिपेयर करती है और आपका इम्यून सिस्टम भी बीमारी से अच्छे से फाइट कर सकता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप मिनिमम सिक्स टू सेवन आवर्स की स्लीप ज़रूर लें। दूसरी चीज़, आप अपनी डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सीड्स, नट्स ज़रूर लें। यकीन माने दोस्तों, आपकी immunity को बहुत बूस्ट मिलेगा। और अक्सर कहा जाता है कि it's not what you eat, it's what you digest. जो आपकी बॉडी डाइजेस्ट करती है वो आपको हेल्पफुल होने वाला है। और सीजनल फ्रूट्स भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है जो आपकी immunity को बहुत बूस्ट करेगा। तीसरी चीज़, हर रोज़ जिसमें भी आप कंफर्टेबल हों, थोड़ा ज़्यादा एक्सरसाइज ज़रूर करें, क्योंकि एक्सरसाइज आपकी बॉडी को बहुत बूस्ट कर सकता है और इवेंचुअली एक्सरसाइज आपके इम्यून सेल्स को रीजनरेट करने में हेल्प करती है। तो एक्सरसाइज करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जितनी भी आप कंफर्टेबल हों उतनी करें, लेकिन करें ज़रूर। चौथी चीज़ और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो ह्यूमन बॉडी है वो सिक्सटी परसेंट पानी से बनी है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप हाइड्रेटेड रहें सारा दिन, क्योंकि ज़रा सा भी पानी का लेवल अगर डिक्रीज़ हुआ तो आपकी बॉडी आपको साइंस एंड सिम्टम्स दिखाने बहुत ईजीली शुरू हो जाती है और इवेंचुअली इसका बहुत बुरा असर पड़ सकता है आपकी बॉडी पे। इसलिए अपने आप को हमेशा हाइड्रेटेड रखें, पानी पीते रहें और स्पेशली गर्मियों के मौसम में तो ज़्यादा पानी पीते रहें क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये। पांचवी चीज़, खुश रहें, अपने स्ट्रेस लेवल्स को कम रखें और ज़िंदगी की तरफ एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखें। यकीन माने दोस्तों, अपना ज़िंदगी को देखने का नज़रिया बदलने से ज़िंदगी बहुत बेहतर लगने लग जाएगी। तो ये थे दोस्तों मेरे पांच ऐसे तरीके जिससे आप नेचुरली अपनी immunity को बूस्ट कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और नेचुरली स्ट्रॉन्ग रह सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो दोस्तों सही लगी, अच्छी लगी, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों Informative Learning को ऐसे बहुत से इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। मैं हाजिर होता रहता हूँ वीडियोस लेकर, लेकिन थोड़े टाइम से नहीं आ रही, तो आएंगी, अब आएंगी, ज़रूर आएंगी, होप सो आएंगी, फिंगर्स क्रॉस्ड है। और अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करो यार और सब्सक्राइब करो। तो चलो मिलते हैं, धन्यवाद।